स्वागत है आप सभी कल से ANM 9212 भर्ती में बात करेंगे और एक रिक्वेस्ट है आप सभी से कि वीडियो को आप पूरा एक बार कंप्लीट ज़रूर सुन लीजिएगा, क्योंकि बहुत तरह की भ्रामक जो खबरें हैं बताई जाती हैं कई प्लेटफॉर्म से। और सबसे पहले आप सभी को बता दें कि जो छः तारीख को नोटिस और आठ तारीख को ज्वाइनिंग लेटर वाली बात है वो हमने थोड़ी बताई थी। हम तो बल्कि उस दिन ये बता रहे थे कि इस तरह की डेट जिनके द्वारा भी बताई जा रही है ये कंफर्म नहीं है, बिल्कुल भी कंफर्म नहीं है। तो इस तरह से उम्मीदें देने से क्या फ़ायदा है, सबकी उम्मीदें जुड़ जाती हैं। हम हमने उस वीडियो में ये बताया था। अब वहाँ पर भी मैं देख रहा था कल वाले वीडियो पर कुछ कमेंट आए थे कि आपने ऐसा कहा था, इसका मतलब है कि उन बहनों ने वो वीडियो सुना ही नहीं है, केवल ऊपर से उन्होंने थंबनेल देखा और उसके बाद उन्होंने कमेंट कर दिया कल वाले वीडियो पर। इसी तरह से जिस दिन आपका आप लोगों ने धरना रखा था, हमने यही कहा था कि धरना अगर आपको देना है तो उसके लिए पहले से पूरी प्लानिंग करनी होती है। और अभी आपकी भर्ती में दो दो कोर्ट ऑर्डर हैं, एक लखनऊ एक लखनऊ बेंच से है सिंगल बेंच का, आलोक माथुर सर की बेंच से, और दूसरा आपका है सुप्रीम कोर्ट से रजिस्ट्रेशन वाले मामले में। और उसमें आप सोचेंगे कि हम धरना दे लेंगे तुरंत जो है यहाँ पर ज्वाइनिंग की प्रोसेस आगे बढ़ जाएगी, जो चीज़ें देखिए होने लायक बिल्कुल थी ही नहीं। इसके पहले जब आप लोगों ने धरना दिया था, जब आपकी प्रोसेस आगे बढ़ी थी रिजल्ट को लेकर के या फिर अन्य प्रोसेस, उस समय कोई कोर्ट मैटर नहीं था या फिर कोई भी इस तरह का कोर्ट ऑर्डर नहीं था। सेकेंड चीज़ यहाँ पर देखिए, अभी भी आप देखेंगे लगातार कोई भी एक डेट बता दी जाती है, ज़्यादातर लोग कॉपी पेस्ट करते हैं। मैंने कई बार आपसे निवेदन किया है कि बहुत लोग कॉपी पेस्ट करते हैं, उसमें कुछ अपने से चीज़ें मनगढ़ंत चीज़ें जोड़ करके आपको बताने का प्रयास करते हैं। आप लोग परेशान मत हुआ करिए। और हमारे पास बहुत लोगों के फ़ोन आते हैं और हम हमेशा आज से नहीं शुरू से हम एक ही चीज़ सबसे कहते आ रहे हैं कि जो भी ज्वाइनिंग जिन जो सिलेक्टेड बहनें हैं उनकी ज्वाइनिंग होनी चाहिए। और जिन बहनों को भी लगता था कि हमारा इसमें होना चाहिए था, आप देखेंगे कि क्या हम लोगों ने उसके लिए प्रयास नहीं किया कि आयोग से या फिर जो भी उनकी चीज़ें हैं उनकी देखा जाए उसको कि उस पर क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है। फिर वे बहनें कोर्ट चली गईं। हमने कभी थोड़ी बोला था उनको कोर्ट जाने के लिए, बल्कि हमने उनको मना किया था। इसी वजह से वे लोग नाराज़ भी होते हैं हम पर कि हम जो कि हमारे द्वारा उनका विरोध होता है। और जबकि आप लोगों में से जो सिलेक्टेड बहनें, कुछ बहनें हमारे पर आरोप लगाती हैं कि हमने उनको कोर्ट में जाने के लिए बोला था, तो ये पूरी तरह से आपके गलत आरोप होते हैं। तीसरी चीज़ यहाँ पर देखिए, Provisional की डीबी अब क्लियर नहीं की जाएगी, ये बिल्कुल क्लियर हो चुका है। अगर कोई बता रहा है कि Provisional का डीबी हो चुका है, क्लियर हो चुका है, या फिर फ्रेश बहनों की जिला अलाटमेंट हो चुके हैं, ये दोनों ही खबर पूरी तरह से गलत है। ऐसा कुछ भी नहीं है, ना तो Provisional की डीबी पूरी क्लियर हुई है और ना ही फ्रेश बहनों के कोई भी जिला अलाटमेंट यहाँ पर पूरी तरह से किए गए हैं। प्रक्रिया चल रही थी, लेकिन दोनों ही प्रक्रियाओं पर फिलहाल फिलहाल में रोक लगी हुई है, दोनों ही प्रक्रियाएं फिलहाल में रुकी हुई हैं, कोई भी काम इस पर नहीं हो रहा है।
जब तक कि कोर्ट का मैटर डिसाइड नहीं हो जाता है। यहाँ पर आपको उदाहरण देना चाहेंगे, जब किसी भर्ती पर कोई स्टे लगता है तो वहाँ पर एक स्टे वैकेशन फाइल करना होता है, तब जा कर के स्टे हटता है, वो भी विद इन थर्टी डेज। ये सभी देखिए मैं आपको प्रोसीजर बता रहा हूँ, कोर्ट रूल बता रहा हूँ, और जो कुछ भी आपको चीज़ें हमारे द्वारा बताई जाती हैं, जब तक मैं पूरी तरह से आश्वस्त नहीं हो जाता हूँ उन सब चीज़ों पर, तब तक मैं आपको कोई भी जानकारी नहीं देता हूँ। हमारी एक छोटी सी गलत जानकारी से आप लोग परेशान होंगे। हमें ये हमेशा सबसे पहले सोचना होता है, और यही निवेदन बाकी लोगों से भी होता है जो कॉपी पेस्ट करने वाला है या फिर ऐसे ही बिना किसी जानकारी के किसी का सुन करके कहीं से देख करके बताते रहते हैं, तो उनसे भी हम यही कहते हैं कि भैया आप कुछ भी बताइए, कम से कम सही बताइए, भले ही आप कहीं से कॉपी पेस्ट करिए लेकिन सही बताइए। अभी यहाँ पर देखिए 9 जनवरी को डेट लगी है ईडब्ल्यूएस वाले मामले में। कल कोई कोर्ट सुनवाई नहीं थी। कुछ बहनें पूछ रही थी कल कोर्ट सुनवाई में क्या हुआ। ऐसे तो कोई ना कोई मामले लगे रहते हैं और ईडब्ल्यूएस वाले प्रकरण में ही बहुत सारी नई नई याचिकाएँ पड़ गई। हमारे पास भी कई फ़ोन आए थे, हमने उनको बताया भी कि जब तक ये मैटर डिसाइड होगा नहीं आपका कैसे होगा, आप लोग क्यों परेशान हो रहे हैं। लेकिन वे बहनें, उन लोगों को लग रहा है कि अगर यहाँ पर कुछ भी अगर चांस बनेगा तो उनके भी चांस बनेंगे। इसी तरह से रजिस्ट्रेशन वाले मामले में है सुप्रीम कोर्ट से, तो ये सुनवाई 9 तारीख को होनी है, और जो रजिस्ट्रेशन वाला मामला है सुप्रीम कोर्ट से, उसमें भी वही सेम दिक्कतें आने वाली हैं। तो आप सोचेंगे केवल ईडब्ल्यूएस वाले मैटर से यहाँ पर सब कुछ क्लियर हो जाएगा, तो बहुत कम चांस है, जब तक कि सुप्रीम कोर्ट वाला मामला भी जो सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर है, या तो उतनी सीटें वहाँ पर सरकार छोड़ करके, आयोग विभाग छोड़ करके, उतनी सीटें छोड़ करके आगे ज्वाइनिंग करा दें, या तो भर्ती में और सीटें जोड़ी जाएँ। दो ही यहाँ पे विकल्प हैं, दो ही यहाँ पे रास्ते हैं। और आप लोग की भर्ती में ज्वाइनिंग को लेकर के हमने केवल दो ही बार कंफर्म अपडेट आप सभी को दी थी, उसके अलावा हमने कोई भी डेट कभी नहीं बताई है। बल्कि हमने विरोध तो हम नहीं करते हैं किसी का, लेकिन हमारा निवेदन होता है कि जब तक कोई कंफर्म डेट ना हो, कोई कंफर्म जानकारी ना हो, तब तक ना बताई जाए। एक हमने आप सभी को बताया था इकतीस अक्टूबर को, वो बिल्कुल शत प्रतिशत सही था, लेकिन उस समय ईडब्ल्यूएस का कोर्ट ऑर्डर आ गया था, और जब ईडब्ल्यूएस वाले कोर्ट ऑर्डर पर उसमें जो भी दिक्कतें आ रही थी, विधिक समस्याएं आ रही थी, उन पर कानूनी राय लेकर के ज्वाइनिंग की तैयारी चल रही थी दिसंबर के थर्ड वीक में, तब हमने आपको कन्फर्म अपडेट दी थी। उस समय आप देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट से रजिस्ट्रेशन वाला मामला, उस पर कोर्ट ऑर्डर आ गया। तो दुर्भाग्य तो आप सभी का है, हम सभी का है, और हमने दो ही बार आपको जानकारी दी थी, दोनों ही बार दो कोर्ट ऑर्डर देखने को मिल गए थे। अगर ये कोर्ट ऑर्डर ना आए होते दोनों ही सिचुएशन में, पहली बार तो आपका अक्टूबर लास्ट में थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को ही ज्वाइनिंग लेटर वितरण समारोह हो गया होता, अगर ईडब्ल्यूएस वाले मैटर में कोर्ट ऑर्डर न आया होता। और दूसरी बार आपका दिसंबर के थर्ड वीक में हो गया होता अगर सुप्रीम कोर्ट से कोर्ट ऑर्डर ना आया होता। अभी ईडब्ल्यूएस वाले मामले में अगर यहाँ पर एक बार स्टे मिल भी गया सिंगल बेंच से, तब भी, भी आपकी प्रोसेस आगे नहीं बढ़ पाएगी जब तक कि सुप्रीम कोर्ट वाले मामले में उसमें तीन याचियों के लिए है, टोटल चार याची है, एक को छोड़ करके तीन याचियों के लिए है कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय का आदेश है कि इनको चयन प्रक्रिया में अगर मेरिट में आते हैं और जब से रिजल्ट आया है उसके बाद से चीज़ें देखते हुए, यानी वर्तमान के जो मेरिट है, सीधी सी बात है, उसके अंतर्गत आते हैं तो इनको चयन प्रक्रिया में शामिल किया जाए, मेरिट में शामिल किया जाए। अब यहाँ पर एक अंतिम बात और सुन लीजिए आप लोग। जैसे लखनऊ में है कमिश्नरी प्रणाली है, जहाँ पर भी कमिश्नरी प्रणाली होती है आप देखते हैं वहाँ पर धरना प्रदर्शन करना होता है, थोड़ा सा परमिशन लेना होता है। ऐसे आप ज्ञापन देने के लिए कभी भी जा सकते हैं, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं होती है। अपना कोविड के जो प्रोटोकॉल है उनका पालन करते हुए दस बीस पचास सौ बहनें जा सकती हैं, लेकिन कोई एक बड़ा धरना ऑर्गेनाइज करना होता है तो उसकी एक जिम्मेदारी लेनी होती है। कोई जिम्मेदार पर्सन होता है, कोई बहन हो कोई भाई हो जिम्मेदार, वहाँ पे एक बार बताना होता है कि हम धरना देने वाले हैं। उसके बाद फिर चूँकि लखनऊ में ये स्थिति है कि आपको दस मिनट के लिए भी खड़े नहीं होने देंगे। अब अगर कुछ बहनों को ये लग रहा है कि नहीं हमने उस दिन जो धरना देना था उसका हमने सपोर्ट नहीं किया, उस वजह से आपकी ज्वाइनिंग नहीं हो पाई, तो आप स्वयं सोचिए कि जहाँ पर दो दो कोर्ट के मैटर हैं, जब तक ये कोर्ट के मैटर फाइनल नहीं होंगे तब तक आप लोग रोज़ धरना देंगे, रोज़ आप लोग परेशान होंगे। कुछ बहनें दूर दूर से भी उसमें आ रही थी, कितने पर कितने परेशान होते हैं आप लोग। जहाँ पर कुछ होने के चांस ही नहीं है, एक प्रतिशत भी अगर उम्मीद होती तो मैं आप सभी के साथ पूरी तरह से खड़ा था। जब उम्मीद थी, जब धरना दे रहा था उस समय तो आप लोगों ने किसी ने साथ दिया नहीं। उस समय तो ज्ञापन देने के लिए भी दस बहनें साथ नहीं आई, क्योंकि उस समय लगातार आप सभी को कोई ना कोई डेट बता दी जा रही थी कि इस डेट को आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा। तो दिक्कत ये होती कि आप आरोप तो लगा देते हैं, लेकिन जहाँ से आपकी भर्ती प्रक्रिया जिन लोगों के द्वारा या जहाँ से भी दिक्कतें आ रही हैं या फिर झूठी उम्मीद दे दी जा रही है, या फिर जब साथ देना होता है, चाहे धरना हो चाहे ट्विटर कैंपेन हो, वहाँ पर लोग साथ देने के बजाय अपने ही सेलेक्टेड जो आ, कुछ लोग हैं, बहनें हैं या फिर उनके गार्जियन, उनके पेरेंट्स, भाई, हस्बैंड जो भी हो, वे लोग विरोध करने लग जाते हैं। तो बताइए किस प्रकार से चीज़ें होंगी। और अब जब यहाँ पे सबको समझ में आ चुका है कि बिना कोर्ट वाला मैटर डिसाइड हुए कुछ नहीं होने वाला है, तो अब यहाँ पे सब लोग सोच रहे हैं कि किस प्रकार से चीज़ें आगे बढ़े। तो यहाँ पर बस केवल एक ही रास्ता है कि कोर्ट से मैटर जल्द से जल्द फाइनल करवाए सरकार आयोग। कोर्ट से मैटर फाइनल होगा तभी प्रोविजनल विधेल्ड की जो डीबी है वो क्लियर करके पूरी तरह से आपकी फाइलें विभाग को भेजी जाएंगी और जो फ्रेश बहनें हैं आप लोगों की जिला अलॉटमेंट और ज्वाइनिंग लेटर आप सभी को मिलेंगे। उसके पहले फ़िलहाल में कुछ भी नहीं होने वाला है। बस अब हमें यहाँ पर लगातार मुख्यमंत्री जी को, चाहे स्वास्थ्य मंत्री जी हों, चाहे आयोग के सचिव सर हों, सभी लोगों से लगातार मिलते रहना है, अलग अलग बहनें मिलते रहना है, अलग अलग बहनों के द्वारा मुलाकात करते रहनी है और ज्ञापन देते रहना है। बस इतना कोशिश करना है, प्रयास करना है। बाकी आयोग में जो भर्तियां हैं जहां पर छोटी सी विवाद अर्हता वाला हो जाता है, एलिजिबिलिटी वाला, वहां पर भी देखेंगे कमेटी बना करके कई महीने साल लग जाते हैं केवल एक छोटा सा विवाद दूर करने में।
इसी तरह से कोर्ट का मैटर होता है, बहुत सारे मैटर में आयोग सरकार जीत जाते हैं फाइनली अंतिम रूप से, लेकिन वहाँ पर समय बहुत ज़्यादा लग जाता है। कई बार कई बार चीज़ें जल्दी भी डिसाइड हो जाती हैं। तो यहाँ पर हम सभी को बस लगातार कोशिश करते रहना है। और फिलहाल में कोई भी अगर आपको कोई डेट बताई जा रही है कहीं से भी, तो अभी इस तरह की कोई भी कन्फर्म डेट नहीं है आपके ज्वाइनिंग को लेकर के, या फिर कोई ये कह रहा है कि प्रोविजनल का डीबी क्लियर हो चुका है, तो वो भी पूरी तरह से गलत है। अभी कोई भी प्रोविजनल की डीबी पूरी तरह से क्लियर करके फिलहाल में कोई काम ही नहीं हो रहा है, बस इतना आप समझ लीजिए। बाकी आगे की जो भी ऑथेंटिक सही जानकारी होगी आपको हमारे द्वारा समय समय पर दी जाएगी और कोशिश कैसे करना है उसको लेकर के भी हम आप सभी को लगातार बता रहे हैं। तो प्लीज़ इसी तरह से आप लोग सहयोग करिए, आप लोग साथ दीजिए। समय तो लग रहा है लेकिन इसमें आप लोगों की कोई गलती नहीं है, आप लोग केवल परेशान हो रहे हैं। कुछ बहनें संविदा कर्मी बहनें अपने जॉब भी छोड़ चुकी होंगी, उन्हें और भी दिक्कतें। जो लोग नहीं छोड़े हैं संविदा कर्मी बहनें अपनी जॉब, वे इंतज़ार कर रही हैं कि कब ज्वाइनिंग हो जाए तो हम अपनी ये वाले जॉब छोड़ देंगे। बहुत सारे फ्रेश की बहनें जो कि दूसरी भर्तियों की तैयारी भी नहीं कर पा रही हैं कि यहाँ पर ज्वाइनिंग कब तक होगी। तो धैर्य रखें, आप सभी हिम्मत रखें, कुछ न कुछ आप अपना कार्य करते रहें और साथ ही साथ यहाँ पर हमें लगातार प्रयास करते रहना है कि आप सबकी जो भर्ती प्रक्रिया है जल्द पूरी हो। शेष आगे की जो भी अपडेट होगी आपको बताएंगे। वीडियो को आप लोग शेयर ज़रूर कर दिया करें ताकि सभी तक सही जानकारी पहुँचे। बाकी हमारा किसी से कभी कोई विरोध नहीं होता है, बस हमारी ये कोशिश होती है कोई भी भर्ती हो, ये आपकी भर्ती नहीं, इसके अलावा भी कई भर्तियों के लिए हमने प्रयास किया है। कुछ भर्तियां पूरी भी हो चुकी हैं, कुछ भर्तियां चल रही हैं। सही दिशा में अगर प्रयास लगातार करते रहते हैं तो वो भर्ती आपकी ज़रूर पूरी होती है। इसी तरह से आपकी भर्ती भी ज़रूर पूरी होगी एक दिन। बस ये है कि वो समय वो दिन कब आएगा किसी को नहीं पता है। बस यहाँ पर जितनी जल्दी यहाँ पर सरकार आयोग जो भी कोर्ट मैटर है इनको फाइनल करवा लें, कोई नया विवाद कोई नया कोर्ट ऑर्डर तब तक ना आ जाए, ये भी एक बहुत बड़ी दिक्कत है। तो जितनी जल्दी यहाँ पर आप सबकी प्रक्रिया ज्वाइनिंग की कंप्लीट हो जाए उतना अच्छा होगा। शेष आगे की जो भी अपडेट होगी आपको बताएंगे। धन्यवाद।